नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार विधानसभा चुनाव की सरगर्मी जो है वो तेज है, दिन बर दिन बढ़ती जा रही है और अब तो वो वक्त भी आ गया है जहां पर कल 28 अक्टूबर को बिहार में पहले चरण का मतदान होना है। और इस बीच जहां नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav ने बिहार के कोने-कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित किया और अपने भाषण में नीतीश सरकार पर हमला बोला, तो इस बार nitish kumar भी उन्होंने अपने एक अलग तरीके से जाकर उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना साध दिया। और इस बीच उन्होंने वैशाली के महनार पहुंचे थे, जहां पर nitish kumar ने जनसभा को संबोधित किया और जनसभा के दौरान उन्होंने इस बार लालू प्रसाद यादव पर इस तरीके से तंज कस दिया कि वो हैरान कर देने वाला है। आपको हम ये वीडियो दिखा रहे हैं, इस वीडियो में आप खुद देखिए कि राज्य के सीएम nitish kumar ने किस तरीके से लालू प्रसाद यादव पर तंज कसते हुए क्या कह दिया।
और हमने तय किया हर एक ग्राम पंचायत में उच्च माध्यमिक विद्यालय बना देंगे ताकि हमारी सब लड़कियां कम से कम बारहवीं कक्षा तक पढ़ लेगी, और जब पढ़ लेगी तो ये प्रजनन दर नीचे जाएगा। तो साहब एक एक चीज के लिए किसी को चिंता है, आठ आठ नौ नौ बच्चा बच्ची पैदा करता रहता है, क्या मालूम है किसी को? बेटी पर भरोसा ही नहीं, कई बेटियां हो गई तब बेटा हुआ। और आप सोच लीजिए कैसा बिहार बनाना चाहते हैं।
तो सुना आपने, nitish kumar ने इस बार तो lalu yadav के बच्चों पर तंज कसते हुए कह दिया कि आठ आठ नौ नौ बच्चे पैदा करने वाले बिहार का क्या विकास करेंगे। इस वीडियो में आपने खुद सुना। तो इस बारे में अब खुद नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav ने ट्वीट करके पलटवार किया है nitish kumar के इस बयान का। और nitish kumar को उन्होंने क्या कुछ कहा इस ट्वीट में भी आप देख सकते हैं कि उन्होंने साफ-साफ कहा है कि nitish kumar चाहे जो कुछ बोले उनके लिए आशीर्वचन है, आशीर्वाद है उनके लिए ये बात, और आशीर्वचन के तरीके से ये लेते हैं। खैर, अब ये सरगर्मी भी तेज है और देखना भी ये है कि अब जिस तरीके से nitish kumar भी जनसभाओं को संबोधित करने में लगे, जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav भी बिहार के कोने-कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित करने में लगे, तो अब आने वाला वक्त बताएगा, 10 नवंबर बताएगा, वो दिन होगा जब पता चलेगा कि बिहार की इस धरती पर आखिर सरकार किसकी बनेगी। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए Nation News.